डी सी पी नॉर्थ पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए फर्जी तरीके से सरकारी जमीन बेचने के नाम पर करोड़ों रुपए की ठगी करने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया। संजय सर्किल थाना पुलिस ने मामले में सरगना समेत पांच शातिर बदमाशों को गिरफ्तार किया है। हालांकि पांच आरोपी अभी भी फरार चल रहे हैं। पुलिस की पूछताछ में सामने आया कि आरोपी अलग अलग शहरों में सरकारी जमीन को अपना बनाकर के फर्जी तरीके से बेचा करते थे। दरअसल साल दो हज़ार सोलह में गिरफ्तार आरोपी रमेश चंद्र शर्मा, राधेश्याम शर्मा, शेरपाल शर्मा, आदित्य पराशर, कमल सैनी और जय सिंह ने Jaipur के रहने वाले पीड़ित संतोष मीणा के साथ में बत्तीस करोड़ रुपए में दिल्ली के सराय रोहिल्ला में एक जमीन का सौदा किया। सौदे के तहत आरोपियों ने बावन सौ वर्ग गज जमीन को अपना बताते हुए पीड़ित संतोष मीणा से करीब दो करोड़ रुपए एडवांस ले लिए। आरोपियों ने फर्जी तरीके से जी डी ए यानी कि दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी से जुड़े जमीन के फर्जी कागजात तैयार करके पीड़ित को दे दिए। जैसे ही पीड़ित संतोष जब दिल्ली में जमीन का पट्टा लेने डी डी ए पहुंचा तो पता चला कि वह जमीन सरकारी है, जिसका बेचना भी गैर कानूनी है। पीड़ित ने जब आरोपियों से दोबारा संपर्क किया तो वह फरार हो गए। इस पर पीड़ित ने संजय सर्कल थाने में मामला दर्ज करवाया। पूछताछ में सामने आया कि गिरोह में दिल्ली पुलिस का एक अधिकारी जय सिंह भी शामिल है, जो अपना रौब और जान पहचान के जरिए दिल्ली के सरकारी विभागों में फर्जी तरीके से कागज तैयार करवाता है। हालांकि डी सी पी नॉर्थ Jaipur पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दो साल बाद इस पूरे गिरोह का भंडाफोड़ किया है। हालांकि मामले में गिरोह के करीब आधा दर्जन साथी अभी भी फरार चल रहे हैं, जिनकी पुलिस तलाश कर रही है।
ये मेरे साथ में दो करोड़ रुपए की ठगी का मामला है। इसमें दस लोगों का ये गिरोह पुलिस ने पकड़ा है, जिसमें पांच अरेस्ट हो चुके और पांच फरार है। इन लोगों में एक कमल सैनी और आदित्य पाराशर है और इनका सरगना है रमेश शर्मा। इन लोगों ने बहुत सफाई से, दिल्ली पुलिस का एक थानेदार भी है इसमें और उसके साथ में दिल्ली सिविल लाइंस का एक तहसील का पटवारी भी इनसे मिला हुआ है। ये सब लोग मिलकर के डी डी ए की किसी ज़मीन का, उन्होंने पहले सरकारी ज़मीन का फर्जी कागजात तैयार किए, मुझे ज़मीन दिखाई।
दो हज़ार सोलह सत्रह में एक एफ I R दर्ज कराई थी कि एक गिरोह ने उनसे दो करोड़ रुपए की ठगी जमीन के नाम पर क्रय करने के नाम पर ले ली है। उसका अनुसंधान किया। अनुसंधान उच्च अधिकारियों द्वारा सत्यापन के पश्चात इन पांच शातिर मुलजिम रमेश चंद शर्मा, शेरपाल शर्मा, राधेश्याम शर्मा, आदित्य पाराशर और कमल सैनी को गिरफ्तार किया है। इनके सात दिन के पुलिस कस्टडी रिमांड लिया है। अब अनुसंधान में सामने आया कि दिल्ली विकास प्राधिकरण की जो जमीन थी उसको कुछ किसानों के नाम इन्होंने स्वयं ने फर्जी डॉक्यूमेंट से करवा करके उन किसानों से डील करा करके छत्तीस लाख रुपए जरिए चेक उनसे ले लिए हैं और इसके पश्चात नगद रिसिप्ट दे करके लगभग दो करोड़ की राशि इन लोगों से ठग।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A one T V news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।